हमारे सामने एक पौधा है और इस पौधे में आप देख सकते हैं कितने कद्दू लगे हुए हैं और कद्दू के साथ साथ फूल भी लगे हैं।
कद्दू लगभग दस दिन से टूट रहा।
दोस्तों, इससे पहले हमने आपको कद्दू की खेती करने का तरीका बताया था और हमारे साथ किसान थे जो आपको बता रहे थे कि कद्दू की खेती किस तरीके से करनी चाहिए। तो आज हम एक दूसरे किसान के पास आए हैं जहां पर आप पीछे हमारे देख सकते हैं, यहां पर गोल कद्दू भी लगा हुआ है और लंबा कद्दू भी लगा हुआ है। यहाँ पर दोनों कद्दू की फसल लगाई गई है और वो फसल एडवांस में लगाई गई थी, जो कि आप हमारे पीछे देख सकते हैं कि अब कद्दू इसमें निकलने लगा है। और अगर पैदावार की हम अगर बात करें तो पैदावार इसमें अच्छी हो रही है और अच्छा कद्दू भी निकल रहा है। ये लंबा जो कद्दू है उसका पेड़ है। इसमें आप देख सकते हैं कि एक पौधे में कई फल आए हैं और ये बिल्कुल टूटने लायक है। तो हमारे साथ आज किसान हैं, हम उनसे जानेंगे कि जो कद्दू की खेती कर रहे हैं और उसमें क्या पैदावार हो रही है, तो इसके संबंध में हम पूरी जानकारी लेंगे। तो सर आपका क्या नाम है?
संतोष कुमार वर्मा।
जी आ, सर आपने कद्दू की खेती जो कर रखी है ये कितने दिन से करते चले आ रहे हैं?
तीन साल।
जी, तीन साल से आपकी कद्दू की खेती में घाटा मुनाफा कैसा रहा? आपका जो आपका जो खेती का तजुर्बा है वो कैसा रहा? आप तीन सालों से करते चले आ रहे हैं।
बढ़िया रहा तजुर्बा, ठीक रहा।
ठीक है। अच्छा, आपके खेत में जो अभी ये कद्दू की फसल लगी है, इसमें कौन कौन सी किस्म का जो है ये कद्दू लगा हुआ है?
एक तो गोल वाला नई वैरायटी और लंबा वाला।
जी जी। अच्छा, ये आपने जो खेती की शुरुआत की थी तो आपको कैसा लगा था कि किस हिसाब से, कहाँ सोचा था, कैसे सोचा था, कैसे आपके दिमाग में आया कि हम कद्दू की खेती करें?
सोचा रहा कद्दू में है कुछ और सब मान लियो ठीक है, युवा जो है कुछ वायरिंग कटिंग करके लगाया जाए कुछ अच्छे पैसे मिल जाए।
जी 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 जी। तो आ, सर हम आज आपसे जानेंगे, हमारे किसान भाई जो देख रहे हैं, हम आज जानेंगे कि कद्दू की जो आपने खेती की थी, ये कद्दू की खेती किस महीने में आपने जो है लगाई थी?
अक्टूबर में।
जी, अक्टूबर में जब शुरुआत की थी तो इसमें जो इसमें बीज आपने लगाया था या फिर इसके पौधे लगाए थे?
बीजा लगा था, बीजा।
जी। अच्छा, बीज लगाने के कितने दिन बाद में इसमें पौधा निकला था और इसके बाद में इससे पहले आपने खेत की क्या तैयारी की थी, इसके बारे में भी हमें कुछ बताएं।
अब इसमें डेढ़ बीघा में लगभग तीन बोरी एन पी के डाला था नीचे से और इसके बाद में जो है जुताई तीन चार बार भाई रोडोमीटर से, इसके बाद पन्नी डाल करके जो बीजा धरा गया।
जी। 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 जी।
और एक हफ्ता बाद बीजा निकला है पौधा।
एक हफ्ते बाद में पौधा निकल आया था। अच्छा, ये जो अभी इस टाइम अगर देखा जाए तो अक्टूबर के दो तीन महीने बाद में ये फसल आपकी तैयार हो चुकी है और कितने दिन पहले से इसमें जो कद्दू है वो टूटने लगा है?
जी। कद्दू लगभग दस दिन से टूट रहा, नौ दिन से।
दस दिन से। जी, यानी नौ दिनों में आप अब कितनी बार इसकी तोड़ाई कर चुके हैं?
अब दूसरी बार चल रहा है।
दूसरी बार चल रहा है। अच्छा, पहली बार जो आपका इसमें कद्दू निकला था, आपका ये कितना खेत होगा?
बारह बिस्वा है।
जी, इसमें आपका पहली बार कितने कुंटल जो है निकला होगा?
अब ये नहीं चार हज़ार रुपये बेचा है।
अच्छा, यानी कि जो पहली बार आपकी तोड़ाई हुई थी और जो ये सेकंड टाइम है, अभी ये दूसरी बार है, तो दूसरी बार आपको कुछ अनुमान है कि अभी दूसरी बार आपका कितना कद्दू इसमें निकलेगा?
अरे निकलेगा लगभग मान लीजिए तीन हज़ार का।
नहीं, इसमें वज़न की हम बात करें।
तीन कुंटल निकलेगा।
तीन कुंटल निकलेगा आपकी।
जी, कितना? अच्छा, ये पिछली बार आप बता सकते हैं कितना जो है इसमें पहली बार में कद्दू निकला था?
पिछली बार वही ढाई के आसपास निकला था।
ढाई कुंटल के आसपास। अच्छा, ये जब आप इसमें कद्दू निकलता है तो आप मार्केट इसको ले जाते हैं या फिर इसको मंडी ले जाते हैं?
मंडी।
यही मंडी ले जाते हैं हैदरगढ़।
हाँ मंडी हैदरगढ़।
मंडी ले जाते हैं। अच्छा, तो इसमें जो आपका जो भाव है वो कहाँ बेहतर रहता है? यहाँ गांव जो हाट बाज़ारें लगती है यहाँ पर बेहतर रहता है या फिर मंडी में बेहतर रहता है?
मंडी में यहाँ कहाँ बिका रहा है?
जी जी
और वहाँ तीन कुंटल चला गया। है कि नहीं? अगर बीस के बिकान तो पंद्रह का दाम मिल गया पाँच रुपया खर्चा चला गया। आढ़त खर्चा भाड़ा खर्चा है कि नहीं?
जी जी, यानी कि अभी जो इस टाइम आपका मंडी है वो अच्छा भाव है।
हाँ भाव
वहाँ पर जब आप कद्दू ले जाते हैं तो क्या वहाँ पर मांग कैसी है? वहाँ पर लोग पसंद करते हैं, बिक जाता है, कोई दिक्कत तो नहीं होती?
हाँ तुरंत बिकता है। मतलब उस बोरा खोल करके लगा देते फड़ पर बस कस्टमर आते हैं।
जी, अभी जो यहाँ मंडी का रेट आप बता रहे हैं तो ये मंडी का रेट वहाँ पर क्या होगा, कितने कुंटल जाता है, कितने रुपए कुंटल में?
अब गोल वाला तो दिन बिका रहा पंद्रह रुपये में बिका रहा है बीस रुपये में।
अच्छा, यानी कि पंद्रह रुपये के जी किलो के हिसाब से, बीस पंद्रह सौ रुपये कुंटल का।
पंद्रह सौ रुपये कुंटल। कुंटल।
जी, तो ये अभी दूसरी बार इसकी तोड़ाई आपने की है। इसमें हम और जानेंगे कि अब तक जो आपने खेती की है, जब से कद्दू की आपने इसमें जो बीज बोया था, इसके बाद में कोई इसमें रोग वगैरह लगा था या और कोई समस्या आई थी?
रोग लगता है तो दवाई डाली जाती है।
जी, कोई इसमें रोग लगा था?
हाँ रोग लगा है जैसे कीटनाशक वगैरह है डाला जाता ना गदहिला वदहिला जैसे है।
जी, कीड़े लग जाते हैं।
हाँ। कीड़े लगते।
तो इसमें हम जानेंगे कि आपने सर जो इसमें दवा का छिड़काव किया था, कौन सी दवा थी?
वो उसमें सड़न लगी थी तो हमने फोलियो गोल्ड डाला था।
जी, तो इसमें जो है जो वो कीड़े वगैरह थे वो कम पड़ गए थे।
कीड़े के लिए तो एम्प्लीगो डालते हैं ना अगर दहिला लग जाता है तो।
जी, तो हमारे साथ ये किसान थे जो इन्होंने कद्दू की खेती कर रखी थी। अक्टूबर माह में इन्होंने खेती लगाई थी और अक्टूबर माह अगर देखा जाए तो दिसंबर चल रहा है, दिसंबर के पहले हफ्ते ही इसने तोड़ाई की थी और दूसरी बार इसकी जो है कद्दू इसमें निकलने लगा है। तो ये कद्दू की खेती किसान हमारे साथ जो थे ये कर रहे थे। और ऐसी ही वीडियो के लिए हम आपसे मिलते हैं फिर किसी अन्य वीडियो में।